नमस्कार, One India में आपका स्वागत है मेरा नाम अबिनाश है टीम इंडिया ने अस्ट्रेलिया को हरा दिया है जहाँ आठ विक्तों से अस्ट्रेलिया को भारत ने हराया है मेलबन टेस्ट मैच में रहाने की टूली ने अस्ट्रेलिया की सबसे मजबूत टीम को हराय है जिसमें स्टीवन स्मीथ और मारनस लबुशेन जैसे खिलाडी मौजूद थे इस जीत के साथ ही भारत ने स्रीज में एक-एक से बराबरी कर ली है साथी जीत के हीरो अजिंक रहाने रहे जिन्होंने अपनी कप्तानी में अस्ट्रेलिया में पहली जीत हासल की साथी लगातार ये उनकी तिसरी कप्तानी जीत भी है अब तक रहाने की कप्तानी में टीम इंडिया ने कभी टेस्ट मैच नहीं हारा है टॉस जीतकर पहले बलेबाजी करने उत्री अस्ट्रेलिया टीम की शुरुआत हमेशा की तरह खराब रही जो बंस और मैथ्यू वेट की जोड़ी एक बार फिर से फ्लॉप साबित हुई जो बंस खाता नहीं खोल पाए जबकि लबुशेन ने पहली पारी में सबसे अधीक 48 रन बनाए मैथ्यू वेट ने 30 रनों की पारी खेली स्टीवन स्मीथ नाकाम रहे शुन्ने पर आउट हुए अस्ट्रेलिया की पहली पारी मातरप 195 रनों पर सिमट गई जबाब में भारत ने पहली पारी में 326 रन बना दिये भारत ने कप्तार आजिंक रहाने के 112 रनों की पारी के दम पर 131 रनों की एहम बढ़त हासिल की साथी रविंद्र जडेजा ने पहली पारी में 57 रन बनाए और पहला मैच खेल रहे शुमन गिल ने 45 रनों का योगदान दिया इसके बाद दूसरी पारी में अस्ट्रिया टीम एक बार फिरिस से धराशाई हो गई अस्ट्रिया की टीम ने तिसरे दिन 99 रन के स्कोर पर 6 विकेट गबा दिये थे एक समय टीम पर पारी की हार का खत्रा मंडरा रहा था लेकिन दूसरा मैच खेल रहे कैमरें ग्रीन और पैट कमिस ने मिलकर टीम को इस सम मुश्किल से निकाला कैमरें ग्रीन ने दूसरी पारी में 45 रन बनाए जबकि अस्टेलिया के लिए मैथ्यू वेट ने दूसरी पारी में 40 रन बनाए मारनस लबुशन 28 रन बनाकर आउट हुए किसी तरह अस्टेलिया 200 रन ही दूसरी पारी में बना सकी और भारत को जीत के लिए 70 रनों का टारगेट मिला जिसे दो विकेट खूकर टीम इंडिया ने हासिल कर लिया अजिंक रहाने दूसरी पारी में 27 रन बनाकर नाबाद लोटे जबकि शुमन गिल 35 रन बनाकर नाबाद रहे और इस तरह मेलबर्ण टेस्ट मैच में भारत ने इतिहास रच दिया रहाने को प्लेर अफ़ दा मैच के अवार्ड से नवाजा गिया जबकि जस्परीद बुमरा ने इस मैच में कुल 6 विकेट हासिल किये वही आर रश्वी ने 5 विकेट चकाए इस ख़बर में बस इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए One India के साथ